धन्य है वे जिनका हृदय निर्मल है, वे ईश्वर के दर्शन करेंगे। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय पाँच, पद संख्या आठ। आज का शुभ संदेश, हे प्रभु, ये है वे लोग जो तेरे दर्शन के लिए तरसते हैं। हे प्रभु, हे हे वे लोग जो तेरे दर्शन के लिए तरसते हैं। आज माता कलीसिया सब संतों का महोत्सव मनाती है। आज जो संत प्रभु ने हमारे लिए दिए हैं, उनके लिए धन्यवाद देना है, जिनके जीवन के द्वारा हम प्रभु के पदचिन्हों पर चलने के लिए कोशिश करते हैं, वे हमारा सहारा बन जाते हैं। संत पौलुस कहते हैं, सब कोई संत बनने के लिए बुलाए गए हैं। यह नहीं कि संत वे ही लोग बनते हैं जो कठिनाइयों के परिश्रम में अपना जीवन बिताते हैं, मुश्किलों का सामना करते हैं, लेकिन आप और मैं, हम भी संत बनने के लिए बुलाए गए हैं। ऐसे बहुत सारे क्रिस्ती लोग होंगे प्रिय भाई बहनों इस संसार में जो अपने जीवन को सटीक तरह से जीते हैं, प्रभु का वचन को अपने जीवन में लागू करते हैं, उसके अनुसार जीवन बिताते हैं, लेकिन वो संत करके घोषित नहीं किए गए हैं। इसलिए आज माता कलीसिया उन लोगों को भी याद करती है। और हम कितने ऐसे लोगों को मिले होंगे, हमारे माता-पिता होंगे, भाई बहन होंगे और अन्य कोई जो समाज में हमें मिलते होंगे, जो एक सटीक जीवन बिताते हैं, संत के रूप में जीवन बिताते हैं, जिनमें कलंक नहीं है, अच्छाई हम पाते हैं, ईश्वर के वरदानों को अपनाते हुए उसको दूसरों में बांटते हैं, वे सब संत है मेरे प्यारे विश्वासियों, सब धन्य है। इसलिए प्रभु आज का सुसमाचार में हम सबको धन्य कहते हैं, जो हृदय से निर्मल है, जो विनम्रता का जीवन बिताते हैं, जो स्वर्ग राज का घोषित करते हैं, जो नम्र हैं, जो शोक करते हैं, जो दयालु हैं, ऐसे लोग भी प्रभु कहते हैं संत हैं, धन्य हैं। आज जब हम सभी संतों का पर्व मनाते हैं, हमें यह देखना है मैं किस तरह से उस संतों के संगति में आ पाऊंगा। क्या मैं दीनहीन हूं? क्या मैं नम्र हूं? क्या दयालुता मुझ में है? हृदय से निर्मल हूं? ईश्वरीय सद्गुणों को धारण करता हूं? चुनौतियों का सामना करते हुए प्रभु का वचन को जीने के लिए कोशिश करता हूं? क्या सच्चे हृदय से ख्रीस्त के अनुसार जीवन बिताने के लिए कोशिश करता हूं? ये सब यदि हम करने के लिए तैयार हैं, हम भी संत कहलाएंगे। प्रभु का पद चिन्हों पर चलने के लिए हमें प्रभु न्योता देते हैं। आज जब हम संतों को याद करते हैं, हम भी उन संतों से कुछ सीखें। वे स्वर्ग से उतर के नहीं आए थे, आपके और हमारे समान इंसान थे, लेकिन उन्होंने प्रभु के जो वरदान है, जो प्रभु के गुण हैं, उनको जीने के लिए कोशिश किया, इसलिए वो आज महान संत हैं। उन, उन लोगों के लिए भी धन्यवाद दें आज जो अपने दैनिक जीवन में कठिनाइयों को सामना करते हुए, मुश्किलों को सामना करते हुए अपने ख्रीस्तीय जीवन पर निर्भर हैं, विश्वास के साथ जीवन बिताते हैं, उनको भी प्रभु को धन्यवाद दें। और हम भी अपने दैनिक जीवन में प्रिय विश्वासियों किसी न किसी तरह से संतों के समान जीवन बिताने के लिए कोशिश करें। आमीन।